हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी को अपने चैनल पे। तो आज मैं आप लोगों के साथ में बहुत ही सुंदर स्लीव का डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। जो लोग भी चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले हम लाइनिंग के कपड़े पे, सॉरी अस्तर वाला जो कपड़ा होता है उस पर कटिंग करेंगे। तो उसको मैं जितना मुझे लंबा चाहिए था कपड़े का टुकड़ा उतना मैं ली हूँ अस्तर का कपड़ा। तो इसकी जो लंबाई है मार्जिन के साथ मैं यहाँ पे छः इंच रखी हूँ। तैयार होने के बाद ये बाजू की जो फिनिशिंग जो लंबाई रहेगी वो रहेगी पाँच इंच। इस तरीके से मोहरी पे हम फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फिटिंग का निशान लगाई हूँ और ये देखिए खुले वाले साइड से हमें इस तरीके से ढाई इंच डाउन करते हुए निशान लगा लेना है। आर्म होल के साइड में जितना फिटिंग का नाप है उतना ही हम आर्म होल के साइड भी लगा लेंगे और इस तरीके से हल्का हल्का गोलाई देते हुए बाजू का निशान लगा लेंगे, बाजू के शेप का निशान लगा लेंगे। और जिस तरीके से हम निशान लगाए हैं उसी तरीके से कपड़े को कट कर लेना है। जितना आप लंबा पहनते हैं बाजू उसमें वन इंच एक्स्ट्रा आपको मार्जिन रखना है। और साइड से फिटिंग के लिए यहाँ पे मैं डेढ़ इंच मार्जिन रखी हूँ। अगर आप डेढ़ इंच मार्जिन रखते हैं ब्लाउज में, ब्लाउज की फिटिंग में तो डेढ़ इंच ही बाजू की फिटिंग में भी मार्जिन रखें। अगर दो इंच रखते हैं तो फिटिंग में भी दो इंच ही रखना है। अब इसी को रख करके जो मेन कपड़ा है उसको भी मैं यहाँ पे कट कर लूँगी। अब ये जो देखिए जो मेन कपड़ा है उस पर ना बिंदी टाइप का डिजाइन बना हुआ है, फ्लावर बना हुआ है छोटा छोटा। तो जो फ्लावर छोटे छोटे बने हो तो उसको मुझे ऊपर के साइड रखना है, यानी कि ऊपर के जाते इस तरीके से रखना है। तो उसी हिसाब से बाजू को रख करके कपड़ा कट कर ले। अगर प्रिंट या कोई भी डिजाइन बना तो थोड़ा सा कपड़े को देख करके और सेट करके ही कट करें, नहीं तो ऐसा होता है कई बार कि कट करने के बाद पता चलता है कि इधर उधर हो गया। अब ये देखिए दोनों जो अस्तर है मेन कपड़ा उसकी कटिंग हो चुकी है। अब बंद साइड से इस तरीके से हमें लेना है थ्री इंच, जहाँ से बंद है वहाँ से थ्री इंच लेना है और नीचे से भी लंबाई में भी थ्री इंच लेना है और इस तरीके से तिरछा करते हुए हमें निशान लगा देना है। ये देखिए तिरछा रखते हुए स्केल को यहाँ पे मैं और निशान लगा दे रही हूँ। निशान लगाने के बाद यहाँ पे हमें कट करना है अस्तर वाले कपड़े को। अब ये देखिए इस तरीके से ये कट हो चुका है। मेन कपड़े को कट नहीं करेंगे। अब दोनों कपड़े की कटिंग हो चुकी है, अब स्टिचिंग का काम रह गया है। तो ये देखिए जो मेन कपड़ा है बाजू का उसका सीधा वाला पार्ट ऊपर के साइड रखेंगे, इस तरीके से फैला लेंगे और उसी के ऊपर जो स्लीव का लाइनिंग का कपड़ा है यानी कि अस्तर का जो कपड़ा है उसको हम इस तरीके से बिछा लेंगे अच्छे से सेट करते हुए। यहाँ पे मैं पिनअप कर दे रही हूँ ताकि सिलाई लगाते समय कपड़ा इधर उधर बिल्कुल भी नहीं खसकेगा पिन लगाने से। वैसे भी ये कपड़ा वैसा है कि अस्तर रखने के बाद इसमें अच्छे से चिपक जा रहा था, बिल्कुल भी खसक नहीं रहा था, मगर फिर भी एक बार के लिए मुझे लगा कि कहीं फिनिशिंग मतलब अच्छे से ना आए, ख़राब ना हो जाए, इसी वजह से मैं यहाँ पे पिन लगा दे रही हूँ।
अब ये देखिए मोहरी के साइड से आधा इंच मार्जिन छोड़ते हुए सीधी सिलाई लगा लेना है। एक इंच मार्जिन रखी हूँ मैं तो आधा इंच ऊपर के साइड जाएगा सिलाई में और आधा इंच नीचे के साइड में। तो इस हिसाब से टोटल पाँच इंच का स्लिप चाहिए तो पाँच इंच का स्लिप तैयार रह जाएगा। अब ऊपर के साइड भी इस तरीके से थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए दो पॉइंट का मैं मार्जिन छोड़ी हूँ डिजाइन पे और पूरे डिजाइन पे सिलाई लगा लेना, बस डिजाइन पे ही लगाना है और नीचे मोहरी के साइड लगाना है सीधी। अब ये जो कपड़ा है इसको कट कर लेना है। ये देखिए इसको इस तरीके से कट कर लेंगे। अब इसको कट करने के बाद यहाँ छोटे-छोटे कट लगा देंगे ताकि इसमें अच्छे से फिनिशिंग आ जाए पलटने के बाद। और नीचे बॉटम के साइड भी छोटे-छोटे कट लगा लेना है। ये देखिए नीचे के साइड भी हम कट लगा देंगे। अब इसको इस तरीके से पलट लेना है, बहुत ही आसानी से ये पलटा जाएगा फिनिशिंग के साथ। ये देखिए यहाँ पे पलट ली हूँ मैं और पलटने के बाद पहले मोहरी पे बिल्कुल किनारे पे एक सीधी सिलाई लगा देनी है फिनिशिंग की। इस तरीके से सीधी सिलाई लगा देनी है जो कि फिनिशिंग सिलाई लगेगी। सीधी सिलाई लगाने के बाद मोहरी पे अब ये जो डिजाइन है इसके ऊपर भी हमें कपड़े को सेट करते हुए और किनारे पे एक सिलाई लगा देनी है। अगर आप सिलाई नहीं लगाना चाहते हैं तो कपड़े को प्रेस करके भी सेट कर सकते हैं। प्रेस करने के बाद भी ये अच्छे से सेट हो जाता है। अब जितना भी ओपन साइड है उसको भी सिलाई लगा करके और बंद कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगा करके जितना भी ओपन साइड था उसको भी मैं यहाँ पे बंद कर ली हूँ। सिलाई लगाने के बाद अगर एक्स्ट्रा कपड़ा आ रहा है तो उसको कट करके हटा दें। अब ये पार्ट इसका रेडी हो चुका है, अब हम इसको साइड रखते हैं। अब यहाँ पे गोल्डन कलर का मैं कपड़ा ली हूँ, आप कोई भी कॉन्ट्रास्ट कलर का कपड़ा ले सकते हैं। और इसकी जो डबल में फोल्ड करने के बाद मैं यहाँ पे नाइन इंच इसको ले रही हूँ। तो ये सिंगल फोल्ड जब होगा कपड़ा तो टोटल अठारह इंच इसका लंबाई हो जाएगा कपड़े का। और चौड़ाई इसका मैं पाँच इंच रख रही हूँ। फाइव इंच चौड़ाई रखते हुए सीधी लाइन खींच करके कपड़े को कट कर लेना है। यहाँ पे मैं कॉन्ट्रास्ट कलर का ले रही हूँ। आप अपने पसंद से अगर चाहें तो ब्लाउज का जो कपड़ा है उसको भी इसमें यूज कर सकते हैं, अपने पसंद से इसको बना सकते हैं। अब ये देखिए सीधी पट्टी हमें कट कर लेनी है पाँच इंच की और ये लंबाई टोटल अठारह इंच है। डबल में फोल्ड करके मैं नौ इंच ली थी। अब ये देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे छोटे-छोटे यहाँ पे प्लेट डालते हुए फ्रिल तैयार कर लेना है। ये देखिए छोटे-छोटे, ना ही ज़्यादा प्लेट बड़ा होगा ना ज़्यादा छोटा होगा, तो बस आधा आधा इंच का मैं यहाँ पे प्लेट डाल करके रेडी कर ले रही हूँ।
ये देखिए इस तरीके से एक तरफ प्लेट डल चुका है। अब दूसरे साइड हमें देखिए किस तरीके से करना है, एक के ऊपर एक रखते हुए इस तरीके से इकट्ठा करके हमें प्लेट्स को सेट कर लेना है। ये देखिए मैं अच्छे तरीके से आपको दिखा रही हूँ वीडियो में। ये देखिए इस तरीके से एक के ऊपर एक रखते हुए और इस तरीके से प्लेट को हम सेट कर लेंगे। अब ये देखिए इस तरीके से सेट करके यहाँ पे सिलाई लगा दे रही हूँ ताकि इधर उधर ना हो और बिल्कुल सेट हो जाए। तो एक साइड हमें देखिए किस तरीके से प्लेट डालना है और दूसरे साइड किस तरीके से करना है, दोनों तरीका मैं आप लोगों को दिखा दी हूँ। अब जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेना है। अब जो प्लेट्स नीचे वाला है उसमें इस तरीके से सेंटर निकालते हुए कट लगा देना है। अभी जो सेंटर निकाली हूँ मैं, वो जो कॉर्नर बना हुआ है डिजाइन का, वहाँ पे अच्छे से सेट करते हुए पहले ये जो फ्रिल बना हुआ है प्लेट्स वाला, इसको अच्छे से सेट करके इस कट पे और पिन लगा दे रही हूँ ताकि इधर उधर बिल्कुल भी ना हो। पिन लगा करके सेट कर दे रही हूँ यहाँ पे। ये देखिए बहुत ही सुंदर ये बाजू का डिजाइन बनने के बाद लगता है। अभी आप देखते रहिए, मुझे तो लास्ट वाला जो रिजल्ट है वो देख करके मज़ा आ गया। काफ़ी सुंदर ये डिजाइन बन करके रेडी हो चुका है, हो जाएगा, अभी देखते रहिए। अब ये देखिए पिन लगाने के बाद इस पे हमें सिलाई लगा देनी है किनारे पे। ध्यान रहे सिलाई जितना भी लगेगा वो पक्की वाली ही सिलाई लगेगा, कच्ची सिलाई कहीं भी नहीं लगाना है। पिन को निकालते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। अभी देखिए पूरे पे सिलाई लग चुका है। अब ऊपर भी जितना यानी कि पाँच इंच लंबाई में बाजू तैयार चाहिए तो उतना ही नाप करके और उसी हिसाब से साढ़े पाँच इंच यानी कि अभी आधा इंच कपड़ा दबेगा सिलाई लगाते से हम बाजू को अटैच करेंगे तब, तो साढ़े पाँच इंच का निशान लगा करके और प्लेट पे सिलाई लगा करके जितना भी एक्स्ट्रा था उसको मैं कट कर ली हूँ। उल्टे साइड में जितना एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको भी थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए हमें कट कर लेना है। देखिए यहाँ पे मैं कट कर ली हूँ, थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए, बिल्कुल सटा करके कट नहीं करना है। अब यहाँ पे मैं आप बता मैं आपको बता दूं कि अगर आप चाहें तो इसको ऐसे भी रख सकते हैं क्योंकि ये ऐसे भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। मगर मैं यहाँ पे ना गोल्डन कलर का यहाँ पे लैस अटैच कर रही हूँ। अपने पसंद से आप कोई भी लैस लगा सकते हैं या इसको ऐसे भी रख सकते हैं। अब पूरे डिजाइन पे इसी तरीके से हमें लैस के किनारे पे सिलाई लगाना है। जहाँ पे कॉर्नर बना हुआ है वहाँ पे एकदम बारीक सा प्लेट डालेंगे, सेट करते हुए बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा करके लैस को अटैच कर लेना है और लैस के दोनों तरफ ही हमें सिलाई लगानी है।
ये देखिए इसी तरीके से हमें सिलाई लगा करके रेडी कर लेना है। इसके दूसरे साइड भी हम सिलाई लगा लेंगे। मैं यहाँ पे बिल्कुल ज़्यादा ना तो ये लैस जो है ना ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा चौड़ी है। अब ये स्लीव का डिज़ाइन पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। अब जिस तरीके से नॉर्मल स्लीव अटैच करते हैं उसी तरीके से इसको भी अटैच करना है। अब ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से बिल्कुल परफेक्ट तरीके से स्लीव का डिज़ाइन बन करके रेडी हो चुका है। अभी मैं आपको दिखा रही हूँ जो लैस वाला है वो दोनों आमने सामने आ रहा है और बीच में इस तरीके से सेंटर में कट लगाएंगे और बस जो भी आप ड्रेस बना रहे हैं उस पर आप इसको अटैच कर सकते हैं। मैं ये ब्लाउज के लिए बनाई हूँ, तो जिस तरीके से नॉर्मल स्लीव अटैच करते हैं उसी तरीके से इसको भी अटैच कर देना है। और पहनने के बाद इस तरीके से ये पफ स्लीव जैसा लुक आता है। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.